अबाउट फ़ोन में आपको पिक्सल 7 लिखा हुआ मिलता है और एक पिक्सल का इनहेंस अपडेट है, वो भी ऑफिशियल सपोर्ट के साथ, जो कि मैं फिलहाल यूज़ कर रहा हूँ अपने mi 11x के अंदर। और ये किस तरीके से काम करता है, इसका इंस्टॉलेशन गाइड क्या होगा, इसे यूज करना चाहिए या नहीं, वो सब कुछ आपको पता चलेगा। इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करिएगा ताकि आपको ये डिसाइड करने में आसानी हो कि इसे यूज करना है या फिर स्किप करना है। और वीडियो पसंद आता है और ऐसे रेगुलर अपडेट चाहिए तो मेरे सेकेंड चैनल जो कस्टम ROM का है उसे भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। अबाउट फ़ोन में आपको पिक्सल 7 दिखाई देता है और यहाँ पे इन करते हैं तो आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है, अक्टूबर 5 का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है, नो कर्नल यूज किया गया और यहाँ पे आप देख सकते हो पिक्सल इनहेंस्ड लिखा हुआ मिल जाता है। तो आप ये कह सकते हो कि ये पिक्सल जो 7 डिवाइस है उसका ये pixel os है, लेकिन ऑफिशियल सपोर्ट के रूप में हमें प्रोवाइड किया गया है हमारे डिवाइस के लिए। इसलिए यहाँ पे अबाउट में आपको जो पिक्सल देखने को मिल जाता है वो भी 7। जैसे कि काफ़ी टाइम पहले हमें देखने को मिलता था एक और ROM जिसका नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा, जो कि pixel 5 का रहता था, तो सेम उसी तरीके से है। और बाकी हाँ I think हेलेस ROM था जिसमें हमें pixel 5 या 6 का ओएस देखने को मिलता था। सेम उसी तरीके से पिक्सल इनहेंस है जिसमें पिक्सल 7 का आपको ओएस मिलेगा, वो भी ऑफिशियल सपोर्ट के साथ। I hope कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पे सिस्टम में आपको देखने को मिल जाता है जो कि जेस्चर्स वगैरह है, जिसमें वही सारे कॉमन ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो कि प्रॉपर काम करते हैं। एंड्रॉयड 13 के सारे फीचर्स मिल जाएंगे, लेकिन पर ऐप लैंग्वेज सपोर्ट अभी तक सभी एप्लीकेशन के लिए नहीं आया है। मल्टी यूजर्स में भी वही 13 वाले सारे फीचर्स मिलेंगे। Digital wellbeing, Google, safety, password, location, privacy काम कर रहे हैं अच्छे तरीके से। और सिक्योरिटी के अंदर आप देखो ये पूरा का पूरा पिक्सल वाला आपको लुक दिखाई देता है। और अभी तक फेस अनलॉक आया नहीं है ऑफिशियली 13 कस्टम ROM के लिए, तो देखते हैं कब तक ये हमें देखने को मिलेगा। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग आपको देखने को नहीं मिलता है, नॉर्मल सी चीज़ें हैं। और वॉलपेपर के अंदर आपको फेदर का एक नया वॉलपेपर सेशन मिल जाता है, बाकी गूगल के सारे वॉलपेपर आपको दिखाई देंगे जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस हमारा अच्छे से वर्किंग है, लॉक से रिलेटेड सारे ऑप्शन आपको वर्किंग मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वही 13 का फीचर्स वगैरह। कलर में नॉर्मल से चीज़ें दी गई है, 120 या 60 आप रख सकते हो। एम्बिएंट डिस्प्ले का आपको ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप ब्राइटनेस को थोड़ा सा और बूस्ट कर सकते हो इन ऑप्शन का यूज करते हुए, जो कि एक्स्ट्रा यहाँ पे ऐड किया गया है। वहीं पे आते हैं साउंड के पैनल पे, तो यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा मोड देखने को नहीं मिलता है, जैसे कि डॉल्बी या फिर myui का साउंड इफेक्ट्स वगैरह। बस क्लियर स्पीकर दिया गया और बाकी वही सारे कॉमन चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है। तो अगर यहाँ पे साउंड मोड होता तो म्यूजिक लिसन करने में थोड़ा, थोड़ा सा और आपको यहाँ पे बेनिफिट है जो मिल जाता। बाकी बैटरी की बात करें तो यहाँ पे प्रोफाइल दिया गया है और ये किस तरीके से परफॉर्मेंस को बूस्ट करेगा वो तो मैं आगे आपको जो दिखा दूंगा, क्योंकि मैंने इसे चेक कर रखा है। बट ओवरऑल जितना भी मैंने यूज किया ना उसके हिसाब से मुझे लगता है बैटरी और बेटर यहाँ पे होना चाहिए, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ें है आज के टाइम में, क्योंकि मैक्सिमम ROM के अंदर बैटरी उतना अच्छा नहीं मिल पा रहा है जो कि पहले हमें देखने को मिलता था। बाकी पिक्सल वाले सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती है और काफ़ी स्मूथली रहता है और हैप्टिक भी काफ़ी अच्छे यहाँ पे आपको मिलते हैं। तो यार स्मूथनेस का लाजवाब यहाँ पे रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा, आपको ऐसा फील होगा कि आप पिक्सल का ही डिवाइस है जो यूज कर रहे हो। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी यहाँ पे इंटरेस्टिंग लगी है।
वहीं पे क्यू के अंदर आते हैं तो थर्टीन वाले आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि वर्किंग है और इसमें आपको कोई भी दिक्कत वगैरह है जो नहीं आएगी। बाकी यहाँ पे पावर मेनू की बात करें तो नॉर्मल सा है, एडवांस वाला आपको नहीं मिल जाता है। और अब आते हैं यहाँ पे ऐप ड्रॉअर के अंदर, उसके बाद परफॉर्मेंस के ऊपर। तो आजकल फिलहाल सभी में यही कैमरे हमें देखने को मिल रहे हैं जो कि यहाँ पे दिया गया है, बट आप चाहो तो भाई जी कैम डाल लेना और यूज कर लेना जो कि आपके लिए अच्छा रहेगा। अब डायरेक्ट स्विच करेंगे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर। तो बाय डिफ़ॉल्ट इतने ही एप्लीकेशन आपको यहाँ पे मिलेंगे जो कि ज़्यादा नहीं है, बाकी आप अलग से डाल लेना। यहाँ पे गीकबेंच मुझे काफ़ी वीक लगा, चाहे वो सिंगल हो या मल्टी हो। अनटू भी काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड है, कस्टम ROM के हिसाब से ही देखने को मिलता है, बट myui के कंपेरिजन में और होना चाहिए इंप्रूवमेंट। हंड्रेड पे डालने के बाद यहाँ पे सी पी यू टोटल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा प्रोफाइल है और वो काम करता है, तो जैसे प्रोफाइल का हम यूज़ करते हैं यहाँ पे आपको रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, बाकी अदर जो रिजल्ट है वो डाउन साइड है, तो उनमें भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। बाकी स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 68 है और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो आ जाता है 50, तो फुल नाइट में करीब 8% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। और ये जो बिल्ड है हमारा है ई आर ओ एफ एस वाला, और इसके सारे बिल्ड में मुझे बैटरी ड्रॉप का इशू देखने को मिलता है जो कि यहाँ पर भी देखने को मिलता है, जो कि मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगा। और वन डे के यूज के बाद मैंने दोबारा गीकबेंच ट्राई किया तो ये फिर डाउन साइड रहा, कोई इंप्रूवमेंट नज़र नहीं आया। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस कॉन्स्टेंट रहता है और थोड़ा डाउन ही रहता है, लेकिन हाँ यूज़ करते समय आपको फील नहीं होगा जब तक कि आप हैवी गेमिंग नहीं करते। और फोटो स्टोरेज वगैरह आपको अनलिमिटेड मिलेगा जो कि इसका एक प्लस पॉइंट हो जाएगा अगर आप यहाँ पे फोटो वगैरह अपलोड करना चाहते हो तो। लेकिन वहीं पर अगर आप गेमिंग करते हो तो गेमिंग में आपको सिक्सटी एफ पी एस ही मिलता है, नाइन्टी नहीं मिलता, जो कि भाई आप देख लेना कि आपके लिए है या नहीं। और अनदर यहाँ पे चार्जिंग स्पीड टेस्ट काफ़ी अच्छा है जो कि फिफ्टीन मिनट में थर्टी परसेंट चार्ज हो जाता है, जो कि सही है। और इस ROM को इंस्टॉल करने के लिए आपको एफ डब्ल्यू भी जरूरत पड़ने वाली है जो कि थर्टीन पॉइंट जीरो पॉइंट सिक्स होगा, या फिर कोई लेटेस्ट आप यूज कर लेना। लेकिन हाँ, इसके साथ दो फाइलें और दी गई है pixel os के साथ, जो कि आपका एक है यहाँ पे DTBO और दूसरा Recovery है। और मैंने जब फर्स्ट टाइम mi 11x के अंदर ट्राई किया DTBO Recovery को डालने का ना, तो हमेशा बूट लूप मुझे देखने को मिला, मेरे फ़ोन में ये बूट नहीं कर रहा था। तो मैंने पिक्सल एक्सपीरियंस वाला यहाँ पे Recovery यूज किया है और उसके बाद मैंने इसे जो फ्लैश किया है आसानी से फ्लैश हो गया और मैं यहाँ पे यूज भी कर पा रहा हूँ। तो अगर आपको भी भाई DTBO के साथ प्रॉब्लम आता है फ्लैशिंग में तो डायरेक्ट आपके पास कोई भी पिक्सल Recovery हो या पिक्सल का ROM हो उसे डाल लेना, पिक्सल Recovery आ जाएगा, उसके बाद आप इसे इंस्टॉल कर लेना। लेकिन हाँ, बैटरी के मामले में यहाँ पे कमियाँ देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आप चाहो तो इंप्रूव करने के लिए कर्नल वगैरह चेंज कर सकते हो, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट वाला बैटरी रिजल्ट आपको पसंद नहीं आएगा। अब डिसीजन आपका होने वाला है कि क्या आप इसे यूज करना चाहते हो या फिर नहीं करना चाहते। और वीडियो पसंद आया इसी टाइप का आपको रिव्यू चाहिए एवरी टाइम हर ROM से रिलेटेड, तो मेरे सेकंड channel को भी Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और सपोर्ट के लिए शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।